हेलो my dear students, कैसे हैं डियर स्टूडेंट? डियर स्टूडेंट, आज आप लोग के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया जा रहा है। ये टॉपिक उन स्टूडेंटों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशरी होगा जो हायर जुडिशियल की तैयारी करते हैं, सिविल जज की तैयारी करते हैं, एपीओ की तैयारी करते हैं। इस टॉपिक से आप लोगों के लिए हर एग्जामिनेशन में जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होता है, चाहे वो पीटी का एग्ज़ाम हो, प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन जिसको बोलते हैं, मेंस का एग्जामिनेशन हो या इंटरव्यू हो, इस टॉपिक से क्वेश्चंस आप लोग से बराबर पूछे जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट, वो टॉपिक आप लोग का Criminal Law का एक टॉपिक है और वो indian evidence act का टॉपिक है, Dying Declaration, मृत्युकालिक कथन। देखिए, Dying Declaration पर आज आपको इस वीडियो में सारी बातें मिलेंगी। किस लीगल Maxim पर ये Dying Declaration का चैप्टर बनाया गया है वो लीगल Maxim आपको बताई जाएगी, indian evidence act के सेक्शन बताई जाएगी और जो उससे रिलेटेड केस है वो आपको बताए जाएंगे, आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। और Dying Declaration किसको कहते हैं, Dying Declaration की क्या एविडेंशियल वैल्यू होती है, क्या इसकी वैलिडिटी है indian evidence act में, वो सारी बारीकी आप लोग को एक एक करके बताई जाएगी। इसके साथ साथ आपको ये भी बताया जाएगा कि अगर Dying Declaration देने वाला व्यक्ति Dying Declaration देने के बाद बच जाता है, नहीं मरता है, तब क्या होगा, जो बराबर आपके एग्जाम में पूछते, तब उसकी प्रीवियस स्टेटमेंट की क्या एविडेंशियल वैल्यू होगी। तो डियर स्टूडेंट, आज इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें और इस पर कमेंट लिखिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Dear student, I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha refresher, online law classes from Allahabad. देखिए, Pariksha Refresher एक ऐसा चैनल है जिसमें आप लोग को सारे इवेंट्स जल्दी से जल्दी जो लीगल इवेंट्स होते हैं बताए जाते हैं, चाहे कोई वैकेंसी से रिलेटेड हो, कोई एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड हो, कोई एग्जामिनेशन के रिजल्ट से रिलेटेड हो। और साथ साथ इस पर हम अपने बराबर एक्सपर्ट्स को बुलाते रहते हैं, जो जजेस होते हैं, लॉ के प्रोफेसर्स होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं, और आप लोग के साथ जो करंट में एग्जामिनेशन में सेलेक्टेड स्टूडेंट होते हैं उनको बुलाते रहते हैं। आपने देखा होगा कि अभी हमने आप लोग के लिए बिहार एपीओ में जितने स्टूडेंट सेलेक्ट हुए Pariksha Refresher लॉ क्लासेस से एक एक करके सबको मिलवाया। तो ये चैनल आप लोग के लिए डिवोटेड है। बस आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। डियर स्टूडेंट, आपको बताना चाहते हैं कि Pariksha Refresher लॉ क्लासेस की ओर से पटना में, बिहार के जो कैपिटल है राजधानी पटना में, 25 फरवरी को एक बहुत बड़ा सेमिनार हो रहा है, दिन में 11 बजे लीगल सेमिनार है। इसमें सारे जजेस रहेंगे, जुरिस्टिक पर्सन रहेंगे, लॉ के प्रोफेसर्स रहेंगे, स्टूडेंट लोग रहेंगे, एडवोकेट्स रहेंगे। हम आप सब लोग को इनवाइट करते हैं, आप आए। पटना में रेलवे स्टेशन से 1 से 1.5 किलोमीटर की दूरी पर है हीरा पैलेस। हीरा पैलेस एक वो बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग के फर्स्ट फ्लोर पर है।
आप लोग को हम बराबर ढेर सारे वीडियोस में उसके एड्रेस, उसके मैप भेज चुके हैं, आप लोग उसको देख लें। जिसको अगर वो नहीं मिलता है एड्रेस वगैरह, वो कमेंट बॉक्स में लिख कर हमसे पूछ लेगा, हम बता देंगे। वहाँ पर आप लोग के साथ बहुत बड़ा एक इवेंट्स होने जा रहा है, आप भी उसके हिस्सा बने और सर आप लोग को इनवाइट करना चाहते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट, आज हम लोग Dying Declaration पर आते हैं, देखते हैं कि Dying Declaration से रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक है जो indian evidence act के लिए आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट, रेडी हो जाइए आप लोग Dying Declaration के लिए। देखिए Dying Declaration जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं मृत्युकालिक घोषणा, ये indian evidence act 1872 की सेक्शन नंबर 32 का क्लास फर्स्ट है, 32 का एक। देखिए जो Dying Declaration होता है इसको हम बहुत ही बेसिक चीज़ से शुरुआत से बताएंगे और लास्ट तक आप लोगों को कंप्लीट कराएंगे। देखिए जो व्यक्ति हैं जो भी इस पृथ्वी पर जन्म लेता है, यूनिवर्सल ट्रूथ है सबको मरना। तो एक होती है नेचुरल डेथ, एक होती है कैजुअल डेथ। तो देखो जो नेचुरल डेथ होती है वहाँ पर Dying Declaration से कोई लेना देना नहीं, वहाँ पर Dying Declaration का कोई प्रोविज़न लागू नहीं होता, क्योंकि जो नेचुरल डेथ होती है वो नेचर के द्वारा होती है, वो किसी की किसी भी समय हो सकती है। छोटे बच्चे की भी हो सकती है, 10-15 साल के बच्चे की हो सकती है, नौजवान की हो सकती है, ओल्ड पर्सन की हो सकती है, वो किसी की भी हो सकती है। और मरना सबको है, ये भी निश्चित है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो उसमें बस केवल इतना कानून कहता है कि जिस धर्म से आप जुड़े हुए हैं उस धर्म के अकॉर्डिंग उस डेड बॉडी का डिस्पोजल कर दीजिए। तो चलो वो नेचुरल डेथ हो गया Dying Declaration से बाहर। अब आती है कैजुअल डेथ। देखिए जो कैजुअल डेथ होती है, जैसे रोड एक्सीडेंट है, किसी ने किसी को गोली मार दिया, किसी ने कोई जहर खा लिया, किसी ने किसी को जहर खिला दिया, कोई पॉइजन खिला दिया, किसी को किसी ने जानवर ने काट लिया, ये तरह तरह की जो कैजुअलिटी, किसी ने सुसाइड करने की कोशिश की है। तो इसमें देखो दो बातें हैं। अगर उस व्यक्ति ने कोई कैजुअलिटी के किया और मर गया, तब लोगों के कॉग्निजेंस में आया, पुलिस की कॉग्निजेंस में आया। क्योंकि अब वो मर गया तब तो वो कुछ ना बता सकता है ना हम जान सकते हैं। तब लॉ क्या कहता है? लॉ ये कहता है कि अब वो डेड बॉडी हो गई है। अब डेड बॉडी हो गई तो डेड बॉडी का सबसे पहले कराया जाता है पंचनामा, शव परीक्षा, इंक्वेस्ट। पंचनामा उर्दू का शब्द है, हिंदी में कहते हैं शव परीक्षा और इंग्लिश में कहते हैं इंक्वेस्ट, जो हम लोग पुलिस रेगुलेशन में पढ़ते हैं, पुलिस एक्ट में पढ़ते हैं। यानी जो पुलिस ऑफिसर है उस एरिया के 5 रिपोर्टेड पर्सन्स की एक रिपोर्ट लगाता है कि जो ये पर्सन की डेड बॉडी मैं ले जा रहा हूँ ये मर चुका है, और फिर उसको ले जाता है हॉस्पिटल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल। वहाँ पर उसका आता है पोस्टमार्टम, मरणोत्तर शव परीक्षा। पोस्टमार्टम के बाद जो डॉक्टर है वो अपनी रिपोर्ट देते हैं जिसमें वो लिखते हैं कॉज ऑफ डेथ, इस व्यक्ति की क्यों डेथ हुई, किन कारणों से डेथ हुई। क्योंकि जो देखिए हम लोग के सब गार्जियन हम लोग के जो है वो स्टेट है। स्टेट ये जानना चाहता है कि हमारा एक सिटीजन्स कैसे मरा, किन कारणों से मरा, तो उसके लिए वो क्या करते हैं, कॉज ऑफ डेथ को लिखकर उस डेड बॉडी का फिर डिस्पोजल हो जाता है। वहाँ पर भी Dying Declaration से कोई लेना देना नहीं। अब देखिए तीसरा चीज़ है डियर स्टूडेंट, कोई व्यक्ति घायल अवस्था में मिला, वाउंडेड पर्सन। तो जब घायल अवस्था में कोई व्यक्ति मिलता है, घायल है, गोली लग गई है, रोड एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया, तो तब यहीं से Dying Declaration का जो चैप्टर है वो स्टार्ट होता है। सबसे पहले जो पुलिस ऑफिसर्स उनकी ड्यूटी होती है कि जो घायल व्यक्ति है उसको हॉस्पिटल ले जाए। और हॉस्पिटल में जाने के बाद जो डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट कर रहा है उस डॉक्टर से ये ज़रूर पूछ ले कि जो मैं व्यक्ति को लाया हूँ उसकी कैसी कंडीशन है, क्या हालत है। ऐसा तो नहीं है कि वो ख़तरे के अंदर है, किसी समय मर सकता है। डॉक्टर जो भी मेडिकल ओपिनियन दे, अगर डॉक्टर कहते हैं घबराने की कोई बात नहीं, एक दो घंटे में ठीक हो जाएगा, तब कोई बात नहीं। लेकिन डॉक्टर कहते हैं कि पेशेंट की कंडीशन बहुत सीरियस है, किसी समय कुछ हो सकता है। तो देखिए इसी सब कंडीशन में जब कोई घायल व्यक्ति को लाया जाता है तब Dying Declaration का प्रोसेस स्टार्ट होता है। पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी होती है कि अपने डिस्ट्रिक्ट के किसी भी मजिस्ट्रेट को जल्दी से जल्दी बुलाए और हॉस्पिटल ले जाए। जो मजिस्ट्रेट जाते हैं Dying Declaration रिकॉर्ड करने के लिए, उनको उनको ये कहा गया है कि जो घायल व्यक्ति है उसको कम से कम बुलवाइए, कोशिश करिए क्वेश्चन आंसर फॉर्म में उससे पूछिए, और जब पूछिए ये ज़रूर पूछने की कोशिश करिए कि तुम्हारी ये हालत किसने की, तुम्हारी ये हालत किसने की, यानी ये जानने की कोशिश होना चाहिए वो एक्यूज पर्सन कौन है जो इसकी ये हालत किया है, क्योंकि यही मेन चीज़ है। और ये कहा गया कि उसको जो मजिस्ट्रेट है उसको स्टेटमेंट को रिकॉर्ड कर ले। अब स्टेटमेंट के रिकॉर्ड करने के बाद वो पेशेंट <coughs> अगर मर जाता है, तुरंत मर जाता है, एक दिन में मर जाता है, दो दिन में मर जाता है, दस दिन में मर जाता है, पंद्रह दिन में मर जाता है, कुछ भी समय में, कोई टाइम फिक्स नहीं है। तब उसका जो प्रीवियस स्टेटमेंट जो मजिस्ट्रेट को उसने दिया है उस स्टेटमेंट को बोलते हैं Dying Declaration. उस स्टेटमेंट को बोलते हैं Dying Declaration. उसने जो कॉज बताया है कि मेरी ये हालत किसने किया, उसके बेसिस पर उस पर्सन को एक्यूज्ड बनाया जाएगा, अभियुक्त बनाया जाएगा जिसके ऊपर ये चार्जेस लगे हैं। यहीं पर हम लोग की indian evidence act की सेक्शन 32 का पार्ट फर्स्ट अप्लाई होता है।
अब ये कहा जाता है कि चूंकि वो मर चुका है, अब उससे ना तो कोई एग्जामिनेशन हो सकता है, ना तो कोई क्रॉस एग्जामिनेशन हो सकता है, तो एविडेंस एक्ट के हियर से एविडेंस के बेसिस पर, हियर से अनुश्रुत साक्ष्य के बेसिस पर Dying Declaration को एडमिसिबल बनाया गया, एडमिसिबल बनाया गया, ग्राह्य बनाया गया है। और जिस व्यक्ति का एक्यूज बनाया गया, जिसका नाम लिया गया, उसको दंडित किया जाता है। अब ये कहा जाता है कि केवल उस पर्सन के स्टेटमेंट के बेसिस पर एक्यूज पर्सन को पनिश कर दिया जाता है, ऐसा क्यों? तो देखिए, इस पे लीगल Maxim है, a person who is about to die would not lie. जो व्यक्ति मरने के कगार पर होता है वो झूठ नहीं बोलता। जिस व्यक्ति की मृत्यु बिल्कुल निकट होती है उसको ये भौतिक जगत की चीज़ें दिखना बंद हो जाती हैं और उसको वो लोक पारलौकिक, यानी जहाँ वो जा रहा है, जिस जिसको हम लोग स्वर्ग नर्क या जो भी बोलते हैं, वहाँ वो जा रहा है, वहाँ के दृश्य दिखने लगते हैं। ये भौतिक जगत की चीज़ दिखने बंद हो जाती है, पारलौकिक जगत की चीज़ें दिखने लगती है, जिस कारण वहाँ पर वो अपना मुंह झूठा बोल के नहीं जाना चाहता, क्योंकि वो सत्य की दुनिया होती है। ये बातें लीगल Maxim में कही गई है। इसी चीज़ को हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, भारत के उच्चतम न्यायालय ने Shakuntala versus state AIR 2009 के केस में भी बोला। कोर्ट ने ये डिसाइड किया कि मरने वाला व्यक्ति झूठ बोलकर उस दूसरी दुनिया में नहीं जाना चाहता जो दुनिया बिल्कुल सत्य की होती है। यानी भौतिक जगत पे वो झूठ बोलता है, लेकिन पारलौकिक जगत में वो झूठ बोलकर नहीं जाना चाहता। तो इसलिए इस लीगल Maxim पर, हियर से एविडेंस के बेसिस पर, अनुसूचित साक्ष्य के आधार पर Dying Declaration को बोला गया है एडमिसिबल। अब डियर स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि अगर वो व्यक्ति नहीं मरा, स्टेटमेंट देने के बाद वो जिंदा है, चाहे वो मेडिकल ट्रीटमेंट से जिंदा सर्वाइव कर गया, बच गया, या ऊपर वाले ने बचा लिया, अब क्या होगा? अब क्वेश्चन होता है कि जो उसने मजिस्ट्रेट के सामने स्टेटमेंट दिया, अब उसका क्या होगा? तो ऐसे कंडीशन पे indian evidence act के दो सेक्शन एप्लीकेबल होती है, 145, 145 और 157, 157। 145 में, 145 में एक्यूज पर्सन को कहा गया कि जिसको आरोपी बनाया गया है कि देखो भाई, जो Dying Declaration दिया था चूंकि बच गया है, अब वो उसका एविडेंस क्या है, नॉर्मल एविडेंस है, अब उसका आप क्रॉस एग्जामिनेशन करें। अब उस विक्टिम का एक्यूज पर्सन के एडवोकेट के द्वारा क्रॉस एग्जामिनेशन होगा 145 में।
157 में जो विक्टिम है उसको कहा जाएगा आप अपने प्रीवियस स्टेटमेंट का कोरोबरेशन कराइए, कोरोबरेशन मिलान कराइए, संपोषक कराइए। तो डियर स्टूडेंट, एक दो सेक्शन को आप लोग याद रखिएगा, 145, 145, 157। 145 में एक्यूज पर्सन को चांस दिया जाता है क्रॉस एग्जामिनेशन करने का विक्टिम का। 157 में जो विक्टिम होता है उससे कहा जाता है अपने प्रीवियस स्टेटमेंट का कोरोबरेशन कराइए, जो इसमें करा ले जाता है। अगर क्रॉस एग्जामिनेशन में एक्यूज पर्सन वो जो प्रीवियस स्टेटमेंट दिया है उसको गलत साबित कर देता है, एक्यूज क्या होगा, बाइज्जत बरी एक्यूटल कर दिया जाएगा। 157 में अगर विक्टिम अपने प्रीवियस स्टेटमेंट को कोरोबरेट करा देता है, एक्यूज पर्सन को दंड दिया जाएगा। तो ये होता है indian evidence act में। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग को बताना चाहते हैं कि Pariksha Refresher लॉ क्लासेस पर indian evidence act का एक बैच आप लोगों के लिए स्टार्ट होने जा रहा है और वो बैच बहुत ही जल्दी यानी कि पाँच फरवरी पाँच फरवरी को रात में आठ बजे, पाँच फरवरी से indian evidence act का अगर आप ऐसे टॉपिक को पूरा डिस्कस करना चाहते हैं हर्ष बिहारी सर के साथ Pariksha Refresher online law classes पर, तो उसके लिए आप लोग के लिए बता दिया जाता है कि पाँच फरवरी, देखिए हम यहाँ पे डेट लिख दे रहे हैं पाँच फरवरी, पाँच फरवरी को एट एट पी एम पर आप रेगुलर क्लास ले सकते हैं। और जो रेगुलर क्लास है आप लोगों को गूगल मीट पर मिलेगा। गूगल मीट पर आप लोग को जो है लाइव क्लास मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी और इसके साथ साथ आप लोग को पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिलेंगे और जो टेस्ट सीरीज है उसमें आप लोग को हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। तो देखिए, इस समय Pariksha Refresher लॉ क्लासेस के सारे एडमिशन बहुत ही डिस्काउंट फीस पर हो रहे हैं। एक पेपर की फीस 2999 है, पूरे जुडिशरी की फीस 30,000 है, एचजेएस की फीस 35,000 है, एपीओ की फीस उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। <coughs> सॉरी, देखो डियर स्टूडेंट, जो आप लोग के लिए बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं उसका डिटेल आप लोग को बता देना चाहते हैं कि जो ये बैचेज है ये पाँच फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। देखिए मैं आप लोग को लिखते जा रहे हैं पाँच फरवरी, आज चार फरवरी है, कल यानी पाँच फरवरी को दो हज़ार चौबीस को। और ये बैच स्टार्ट कितने बजे होंगे, एट पी एम। ठीक है, देखिए इसमें गूगल मीट पर क्लास चलेगी और लाइव क्लास रहेगी, रिकॉर्डेड क्लास रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेगा और इसके साथ साथ पीडीएफ में नोट्स रहेंगे। एडमिशन कैसे ले, तो एडमिशन के लिए दो ये व्हाट्सअप नंबर आपके सामने शो हो रहा है, इसमें से किसी भी व्हाट्सअप नंबर पर आप अपना आधार कार्ड भेजेंगे। आधार कार्ड फेस साइड, बैक साइड। जब आपका आधार कार्ड आ जाएगा तो आपका एडमिशन ले लिया जाएगा, आपको बैच में जोड़ लिया जाएगा और फिर लिंक आपको उसी बैच में मिलेगा। आप लाइव क्लास लेंगे, रिकॉर्डेड वीडियो डेली का डेली मिलेगा, पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिलेंगे और इसके साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। तो ठीक है डियर स्टूडेंट, आप लोग इंडियन एविडेंस की क्लास, क्लास से बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। फिर आगे और भी जो क्लासेस चलती रहेंगी आपको बताया जाएगा। Thank you my dear student.